नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विमल और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे उत्तराखंड की या पहाड़ की सबसे प्रसिद्ध एवं अमर प्रेम कथा राजुला मालूशाही की प्रेम कथा के बारे में। तो दोस्तों, राजुला मालूशाही का संबंध कत्यूरी राजवंश से था, जो कि कुमाऊं का प्रथम राजवंश है, कत्यूर राजवंश। तो इनकी अमर गाथा काफी सदियों से लोग सुनते हुए आ रहे हैं। इनकी अमर गाथा के बारे में हमें जागरों से पता चलता है, चांचरी से पता चलता है। तो दोस्तों, यह काफी प्रसिद्ध एक अमर प्रेम कहानी है। यह प्रसिद्ध इसलिए है क्योंकि इसमें हमें दो प्रेमियों के मिलन में आने वाले कष्टों के बारे में या दो जातियों एवं दो देशों या दो अलग अलग प्रदेश में रहने वाले लोगों की कहानी पता चलती है। तो इसी कारण यह कहानी बन जाती है हमारी काफी स्पेशल राजुला मालूशाही प्रेम कथा। तो अब हम राजुला मालूशाही प्रेम कथा के बारे में सुनते हैं। काफी रोचक कहानी है, आप लोग प्लीज वीडियो पूरी देखिएगा। तो दोस्तों, कत्यूरियों की राजधानी बैराठ यानी कि जो हमारा वर्तमान का चौखुटिया क्षेत्र है, वहां के राजा थे हमारे राजा दुलाशाह और उनकी पत्नी थी दोस्तों धर्मा, जो कि कत्यूरी राजा थे हमारे राजा दुलाशाह, बैराठ के राजा। तो दोस्तों, उनकी कोई संतान नहीं थी। उन्होंने कहीं मनौतियां मनाई। अंत में उन्हें किसी ने बताया कि बागेश्वर के बागनाथ मंदिर में शिव की आराधना करें तो संतान प्राप्ति होगी। और कुछ लोग दोस्तों बागनाथ मंदिर मानते हैं, लेकिन कहीं कहीं पर हरिद्वार मंदिर के बारे में भी बताया गया है। तो राजा बागनाथ गए दोस्तों और वहां उनकी मुलाकात हुई भोट के व्यापारी सुनपत सौका, जिनकी पत्नी का नाम था गांगुली। उनसे उनकी वहां मुलाकात हुई, वह भी वहां संतान की चाह में आए थे। तो दोस्तों, दोनों की मुलाकात हुई। एक थे हमारे भोट देश के व्यापारी सुनपत सौका, जिसको सौक्याण कहा गया है आगे, और दूसरे थे हमारे बैराठ के राजा राजा दुलासा और उनकी पत्नी धर्मा। ठीक है, तो दोस्तों दोनों ने आपस में समझौता किया कि अगर उनकी संतान लड़का या लड़की हुई तो वे आपस में इन दोनों की शादी करा देंगे। तो दोस्तों, वहां दोनों पूजा अर्चना के बाद बागनाथ मंदिर में शिव जी की कृपा से दोनों प्रसाद लेके गए और वहां पर पूजा पाठ के दौरान उन्हें यह बताया गया कि जो हमारे राजा दुलासा थे, बैराठ के राजा, उनके घर पुत्र का जन्म होगा और जो हमारी भोट की व्यापारी है व्यापारी हैं सुनपत सौका, उनके घर पुत्री का जन्म होगा। तो विधि विधिवत दोनों की शादी कर दी जाएगी। और दोस्तों, एक साल बाद राजा दुलाशाह के घर में एक पुत्र हुआ जिसका नाम रखा गया मालू शाह। और वहीं डेढ़ साल के बाद दोस्तों सुनपत सौका या सौक्याण के घर एक पुत्री का जन्म हुआ जिसका नाम रखा गया Rajula. तो दोस्तों, यहीं से स्टार्ट होती है हमारी राजुला मालूशाही की प्रेम कथा। तो दोस्तों, जन्म के बाद राजा दोलूशाही ने ज्योतिषी को बुलाया और बच्चे के भाग्य पर विचार करने को कहा। तो ज्योतिषी ने कहा कि राजा तुम्हारा पुत्र बहुरंगी है, यानी कि यह काफी रूप धारण कर सकता है, जो कि मालूशाही है, लेकिन इसमें इसकी अल्प आयु में मृत्यु का योग है। इसके निवारण के लिए इसका विवाह किसी नौरंगी कन्या से करना होगा। तो राजा ने दोस्तों पुरोहित को सौ का देश भेजा और अपनी कन्या Rajula को, मतलब Rajula का विवाह दोस्तों प्रतीकात्मक रूप से मालूशाही के साथ कर दिया। और प्रतीकात्मक विवाह आप लोग जानते होंगे, जो जिसमें कि जैसे हमारा एक गागर विवाह है, जो भी केले के पत्ते के साथ विवाह होता है, तो ये प्रतीकात्मक विवाह होता है। तो इसी वजह से उन्होंने क्या किया, <clears throat> सौका या सुनपति के घर में अपना एक राजदूत भेजा और मालूशाही का विवाह कर दिया। लेकिन दोस्तों कुछ समय बाद राजा दोलूशाही की या बैराट के राजा की मृत्यु हो गई और ऐसा माना जाता है कि कुछ समय पश्चात राजा दोलूशाही सौक्याण क्षेत्र गए थे, यानी कि जो भोट के व्यापारी थे हमारे सुनपत सौका के घर गए थे। लेकिन सुनपत सौका जो था अपनी पुत्री के आकर्षण की वजह से काफी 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 घमंड में था। वह सोचता था कि उसकी पुत्री का विवाह वह किसी बड़े राजा के साथ कराएगा जिससे कि उसको धन एवं धान्य मिलेगा। लेकिन ऐसा माना जाता है कहीं कहीं कि जो हमारा राजू राजा दोलूशाही की मृत्यु भोट के व्यापारी सुनपत सौका के द्वारा ही की गई थी। ठीक है, तो राजा दोलूशाही की दोस्तों मृत्यु हो गई। तो इस अवसर का फायदा उठाकर राज राज दरबारियों ने यह प्रचार प्रसार कर दिया कि बालिका मंगनी के बाद अपने ससुर को खा गई। ठीक है, अगर वह इस राज्य में आएगी तो अनर्थ हो जाएगा, इसलिए यह निर्णय लिया गया कि मालूशाही से यह बात गुप्त रखी जाएगी और मालूशाही को यह बात नहीं बताई जाएगी कि उनका प्रतिमा विवाह Rajula के साथ हुआ है। तो दोस्तों यहीं से हमारी कहानी स्टार्ट होती है आगे। तो दोस्तों धीरे धीरे दोनों बड़े होने लगे। जो हमारी Rajula थी अपनी सुंदरता एवं आकर्षण के लिए हर जगह फेमस थी, वह जहां भी जाती थी लोग उसकी सुंदरता के परिपूर्ण हो जाते थे। तो दोस्तों धीरे धीरे दोनों जवान होने लगे। Rajula जब युवा हुई तो उसके पिताजी यानी कि जो हमारे सुनपत सौका थे सौक्याण क्षेत्र के, वह उनकी शादी के बारे में विचार करने लगे। तो दोस्तों एक दिन ऐसे चलते चलते Rajula ने अपनी माँ से पूछा कि माँ, दिशाओं में कौन दिशा प्यारी है, पेड़ों में कौन पेड़ बड़ा है, गंगाओं में कौन गंगा बड़ी है, देवों में कौन देव बड़े हैं, राजाओं में कौन राजा बड़े हैं, हम देशों में कौन देश बड़े हैं। तो दोस्तों उनकी माँ ने उन्हें उत्तर दिया कि दिशाओं में पूर्व दिशा सबसे बड़ी है क्योंकि जो वो पृथ्वी को प्रकाशित करती है। पेड़ों में पीपल का पेड़ सबसे बड़ा है क्योंकि वहां पर देवता वास करते हैं। गंगाओं में सबसे बड़ी नदी है हमारी गंगा, जो गंगा यानी कि भागीरथी नदी जो सबके पाप धोती है।
और देवों में सबसे बड़े देव है हमारे महादेव जो आशुतोष हैं, तथा राजाओं में सबसे बड़े राजा है हमारे रंगीला मालूशाही, और देशों में सबसे बड़ा देश है रंगीली बैराट। तो दोस्तों ये सुनते ही रंगीला मालूशाही और बैराट क्षेत्र के बारे में सुनते ही हमारी Rajula मुस्कुराई और उन्होंने अपनी माँ से कहा कि माँ मेरी शादी बैराट क्षेत्र में ही करना। फिर दोस्तों धीरे धीरे कहानी बढ़ी। इसी बीच क्या हुआ दोस्तों, हूण देश का राजा बिक्खीपाल सुनपत शौक शौक के वहां आया और उसने Rajula के लिए अपना हाथ मांगा, यानी कि Rajula को ब्याह कर ले जाने की बात करी। तो दोस्तों सुनपत शौका काफी खुश हो गए क्योंकि उन्हें वहां से धन धान्य मिलना था, तो वह विवाह के लिए राजी हो गए। उसी रात दोस्तों जिस दिन Rajula के लिए विवाह का प्रस्ताव आया था, उसी रात Rajula तथा मालूशाही ने दोनों को एक दूसरे के सपने में देखा। और ऐसा माना जाता है कि उनकी बचपन से लेकर, यानी कि जहां पर उनके मा, माता पिता बागनाथ में गए थे, वहां से लेकर प्रेजेंट टाइम की सारी बातें दोनों ने सपने में एक दूसरे को देखा, अपने एक दूसरे। तो इसी उपलक्ष्य में माना जाता है दोस्तों कि मालूशाही ने Rajula को सपने में देखा तथा राजुला ने भी मालूशाही को सपने में देखा, और मालूशाही Rajula का रूप देखकर मोहित हो गए और उसने सपने में Rajula को वचन दिया कि मैं तुम्हें ब्याह करके ले जाऊंगा। यही सपना Rajula को भी हुआ और उसने भी मालूशाही के वचन को <clears throat> मान लिया। लेकिन मालूस Rajula काफी परेशान थी क्योंकि उनके पिता उनका विवाह हूण देश के राजा बिक्खीपाल से करना चाहते थे। तो दोस्तों इसी उपलक्ष्य में या इस सबसे परेशान होकर Rajula ने यह निश्चय किया कि वह स्वयं वैराट देश जाएंगी, यानी कि वर्तमान के चौखुटिया क्षेत्र जाएंगी, जहां पे हमारा राजा मालूशाही या रंगीला मालूशाही रहते थे, और वह मालूशाही के लिए निकल पड़ी। तो दोस्तों उसने अपनी माँ से वैराट जाने का रास्ता पूछा तो उस, उनकी माँ ने उनसे कहा कि बेटी तुम्हें तो हूण देश जाना है, बैराट के रास्ते से तुम्हें क्या मतलब। तो दोस्तों रात में चुपचाप एक हीरे की अंगूठी लेकर रंगीली वैराट की ओर चल पड़ी। तो दोस्तों जब वो जो हमारा भोट क्षेत्र है ये नेपाल में पड़ता है, यानी कि जो सौक्याण क्षेत्र है ये नेपाल में पड़ता है। तो दोस्तों नेपाल से कुमाऊं की ओर यानी कि बैराट क्षेत्र की ओर निकल पड़ी और आने वाले रास्ते में उन्हें काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ा। दोस्तों वह पहाड़ों को पार करते हुए सबसे पहले मुंशियारी पहुंची और वह मुंशियारी से बागेश्वर पहुंची। और दोस्तों ऐसा माना जाता है कि वह बागेश्वर आके बागेश्वर के बैगनाथ बैजनाथ मंदिर में बागनाथ मंदिर में गई और वहां प्रण किया कि अगर मेरी मुलाकात मालूशाही से हो जाती है या मेरा विवाह मालूशाही से हो जाता है तो मैं आपके मंदिर में बकरी चढ़ाऊंगी या बकरी भेंट करूंगी। और अपनी वहां पर काफी विनती करके गई वो बागनाथ मंदिर से। तो दोस्तों बागनाथ मंदिर के बाद वह आगे निकल पड़ी द्वाराहाट की ओर को। उसे रास्ते में काफी परेशानियों का सामना कर, करना पड़ा Rajula को, क्योंकि वह आकर्षण सुंदरी थी। उन्हें रास्ते में भटगोड़ा क्षेत्र में गई, उसके बाद वो वहां पर एक कफू नाम का एक बुढ़ा व्यक्ति था जिसके घर में ऐसा माना जाता है कि उनके छह लड़के और नौ नाते थी, नौ नाती थे और उनके घर में कोई रानी नहीं थी, तो उन, वो वो Rajula को अपना सा, अपने साथ ले जाने जाते थे। उसके बाद आगे जाके Rajula द्वाराहाट पहुंची, तो द्वाराहाट में गोरियाला नाम का एक व्यक्ति रहता था, तो दोस्तों वो भी उसे अपने साथ ले जाना चाहता था। तो रास्ते में Rajula को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ा। ऐसा माना जाता है कि सात दिन सात रात लगातार सफर करने के बाद Rajula द्वाराहाट क्षेत्र में पहुंची। और दोस्तों द्वाराहाट क्षेत्र में पहुंचने के बाद भी हमारे कत्यूरी के सात भाई थे, जो मेहरा भाई थे, उनको पकड़कर अपने साथ ले गए और ब्राह्मण बुलाकर शादी की तैयारी करने लगे। लेकिन इसी बीच Rajula इन सबको चकमा देते हुए या इन सबसे अपने आप को बचाते हुए अंत में बैराट क्षेत्र में पहुंच गई। तो दोस्तों जैसे ही Rajula बैराट क्षेत्र में पहुंची तो उन्हें लोग देखकर वहां कोई, एक बार की बात है कि वह ऐसे ही उसी दिन की बात है कि वह एक नौले के किनारे पे बैठी थी। वहां पे जो हमारे मालूशाही राजा थे उनकी सात रानी रानियां पानी भरने के लिए आई थी, तो वह उन्हें देखकर छी छी थूथू आगी कई व्यंग्यात्मक रचनाएं कर दी थी, तो जिससे होकर Rajula काफी टूट चुकी थी, काफी परेशान थी। तो Rajula इसी उपलक्ष्य में दोस्तों Rajula बिल्कुल मतलब बहुत सारी कठिनाइयों का सामना करते हुए बैराट क्षेत्र यानी कि वर्तमान का जो चौखुटिया क्षेत्र है वहां पहुंच गई मालूशाही से मिलने। तो इसी उपलक्ष्य में माना जाता है दोस्तों। अब दोस्तों जैसे ही हमारी Rajula Rajula बैराट क्षेत्र पहुंची तो वहां पर सबसे बड़ी उनकी समस्या यह थी कि वो महल के अंदर प्रवेश कैसे करें, क्योंकि उनके वहां पर काफी कत्यूर सेना बाहर पे थी, तो उनको महल के अंदर प्रवेश करने का अधिकार नहीं था। तो इसी इसी उपलक्ष्य में क्या हुआ, दिन से रात हो गई दोस्तों। तो रात में Rajula ने अंदर जाने का प्रयास किया तो द्वारपाल लोग थे और काफी कुत्ते थे। Rajula काफी घबराई हुई थी कि वह कैसे महल के अंदर प्रवेश करे तथा मालूशाही से मिले। तो इसी उपलक्ष्य में दोस्तों ऐसा प्राचीन समय में ऐसा माना जाता था कि लोग विष मढ़ देते थे, यानी कि किसी को मून देते थे, कुछ ऐसी क्रियाएं करते थे जिन्हें हम काला जादू कह सकते थे अभी प्रेजेंट टाइम में, या फिर उससे कहते हैं विष मढ़ देना। तो उन्होंने क्या किया था कि महल के सभी क्षेत्रों में विष मढ़ दिया था, जिससे कि क्या हुआ, विष ऐसा फैला कि जो भी हमारे जो भी द्वारपाल थे या कुत्ते थे, जो भी हमारी महारानियां थी या रानियां थी, सारी बेहोश हो गई, सारी विष के प्रभाव में आ गई। तो उसी के बाद जैसे ही सभी को सभी विष के प्रभाव में आए तो दोस्तों राजुला महल के अंदर प्रवेश करते हुए मालूशाही के पास पहुंची। तो उसके बाद दोस्तों हुआ ऐसा कि मालूशाही भी विष के प्रभाव में आ चुके थे। तो उसने मालूशाही को उठाने की बहुत कोशिश करी दोस्तों, रात से सुबह होने वाली थी, लेकिन जो हमारा मालूशाही जी थे वह जड़ी के वश में था, यानी कि जो विष के वश में था, और वह नहीं उठ पाया, क्योंकि दुर्भाग्यवश उस विष का असर उस विष का असर हमारे मालूशाही पर भी पड़ गया था। तो दोस्तों निराश होकर राजुला ने उसके हाथ से उसके हाथ में अपने साथ लाई हुई हीरे की अंगूठी पहना दी और एक पत्र लिखा, उसके लिखकर उसके सिरहाने पर रख रख दिया और रोते रोते दोस्तों वह अपने देश लौट गई। और दोस्तों अगले दिन जब सुबह सुबह समस्त कत्यूर घाटी वाले महल के आसपास आए तो उन्होंने देखा कि महल में काफी शांति है। तो वह सभी महल के अंदर गए तो उन्होंने वहां पे देखा कि सभी लोग मूर्छित पड़े हैं, यानी कि विष के प्रभाव में आ चुके हैं। तो उसके पश्चात कत्यूर क्षेत्र में जब बैराट क्षेत्र था काफी परेशान हो गया, क्योंकि जो भी सभी राजघराने के लोग थे सभी मूर्छित होकर पड़े थे विष के प्रभाव से, राजा से लेकर सभी व्यक्ति। तो उसी उपलक्ष्य में यह माना जाता है कि उसके बाद अब उस जो क्षेत्र था बैराट क्षेत्र में ऐसा माना जाता था कि कोई भी विष झाड़ने वाला नहीं होता था, क्योंकि प्राचीन समय में क्या था, डॉक्टर लोग होते थे नहीं, तो उस टाइम पे जो वैद्य लोग होते थे या जो लोग विष झाड़ते थे उनको ही बुलाया जाता था। तो अब समस्या ये आई कि विष झाड़ने कौन आएगा या जो लोग मूर्छित हुए हैं इनको सही करने कौन आएगा। तो उसी उपलक्ष्य में दोस्तों ऐसा माना जाता है कि दो रमोला भाई थे जो कि द्वाराहाट में रहते थे, काफी फेमस दो रमोला भाई द्वाराहाट में रहते थे जो कि विष झाड़ते थे, उनको बुलाया गया। और उनके मामा थे, मामा उनको भी बुलाया गया, ठीक है। मामा जो कि गढ़वाल के एक गढ़ था उसके राजा थे, उनका नाम था मृत्यु सिंह, उनको भी बुलाया गया। और भी कई विष झाड़ने वाले लोगों को बुलाया गया। और दोस्तों बड़ी मेहनत के बाद सभी जो भी राजघराने के लोग थे सभी सभी के उससे विष झाड़ा गया और सभी को मूर्छित अवस्था से हटाया गया। तो आगे चलकर जैसे ही दोस्तों मालूशाही को होश आया तो उसने अपने हाथ में पहनी हुई हीरे की अंगूठी देखी और उसने अपने तकिया मतलब सिर के नीचे रखा हुआ पत्र भी देखा। तो दोस्तों उस पत्र में लिखा था कि मालू मैं तुम्हारे पास आई थी, लेकिन तू निद्रा के वश में था। अगर तू अपना वादा पूरा करना चाहता है या अगर तूने अपनी माँ का दूध पिया है या फिर अगर तू एक राजघराने से संबंधित व्यक्ति है तो तू मुझे लेने शौकियान देश आएगा और मुझे ब्याह करके ले जाएगा, क्योंकि मेरे पिता मेरा ब्याह कहीं और कर रहे हैं। यह सब देखने के बाद दोस्तों मालू अपना सिर पीटने लगा। अचानक वह काफी परेशान हो गया और उसका उसकी रगू में जो राजा का खून खौल रहा था या राजा का जो खून था वह उसे विफलता में डालने लग गया। वह काफी परेशान होने लगा। उसके रातों की नींद उड़ गई थी, दिन का चैन उड़ गया था, उसने खाना खाना छोड़ दिया था। वह इस संबंध में इतना परेशान हो गया था क्योंकि राजघराने का खून था, राजा था, तो वह अपने आप को साबित करना चाहता था, वह अपना वादा भी पूरा करना चाहता था। और वह अपनी माँ, उसकी जो Rajula ने स्पेशल लिखा था कि अगर तुमने अपनी माँ का दूध पिया है या तुम अपनी माँ के लड़के हो तो तुम मुझे शादी कर ब्याह कर ले जाओगे। तो इस सबसे जो हमारे राजा थे मालूशाही काफी व्यथित थे या काफी परेशानी में थे। तो दोस्तों उनको परेशानी में देखकर उनकी माँ ने उनसे काफ़ी बार पूछा, उन्होंने नहीं बताया, लेकिन एट लास्ट वन काफ़ी मेहनत के बाद उनकी माँ ने जब उनसे पूछा, यानी कि उनकी माँ कौन थी, हमारी धर्मा, उन्होंने उनसे पूछा कि बेटा तुम्हें क्या परेशानी है, तुम बताओ मुझे, मैं तुम्हारी माँ हूँ। तब उन्होंने अपनी सारी परेशानियाँ अपनी माँ को बताई, लेकिन उनकी माँ ने उन्हें बहुत समझाया तथा ये सब करने को मना किया कि आप वहां नहीं जाएंगे, यानी कि सौक्यान देश में तुम नहीं जाओगे, क्योंकि उनकी माँ को डर था कि अगर मालूशाही सौक्यान देश में चले गए तो उनकी वहां पे मृत्यु कर दी जाएगी और उनका राजघराना खत्म हो जाएगा। तो इसी उपलक्ष्य में उनकी माँ ने उन्हें वहां जाने से मना कर दिया। तो दोस्तों इसी के बाद मालूशाही काफी परेशान हो गए और उन्हें अचानक से ध्यान आया कि अब उन्हें उनके गुरु गोरखनाथ की शरण में जाना चाहिए। तो वह गोरखनाथ जी के पास चले जाते हैं। तो दोस्तों गुरु गोरखनाथ उस टाइम पे हमारा <clears throat> मतलब संध्या संध्या में उसमें बैठे थे, धुनी में रमाए हुए थे। तो Rajula ने उन्हें प्रणाम कहा और Rajula ने उनसे कहा, उनसे मिलने को कहा तो उन्होंने कोई उत्तर नहीं दिया। उसके बाद मालूशाही ने अपना मुकुट और राजसी कपड़े नदी में बहा दिए। वह धुनी की राख को शरीर में मलकर एक सफेद धोती पहनकर गुरु के सामने गए और कहा कि अगर तुम मुझे Rajula से नहीं मिलाओगे तो मैं यहीं विषपान करके अपनी जान दे दूंगा। तो ऐसा सुनते ही दोस्तों गुरु गोरखनाथ ने अपनी आंखें खोली और उन्होंने मालूशाही को काफी समझाने का प्रयत्न किया कि तुम राजा हो, तुम्हें राजघराना देखना है, तुम्हें तुम्हारे पास इतनी रानियां हैं, तुम्हें वो देखनी है, हम किसी और लड़की को डोली में बैठा के उनका उसका नाम Rajula रख देंगे। तो मालूशाही बिल्कुल नहीं माने क्योंकि उन्हें अपना वचन पूरा करना था। तो दोस्तों इसी उपलक्ष्य में आगे मालू नहीं माने तो गुरुजी ने उसे अपनी दीक्षा दी, यानी कि शिक्षा दी, और जो भी था उससे बोक्षाणी विद्या भी सिखाई और साथ ही उनको तंत्र मंत्र भी दिए ताकि हूण या सौका देश का विष उसे ना लग पाए। ऐसा माना जाता था कि जो सौक्याण देश का विष था वह काफी भयंकर था, यानी कि वह काफी असर करता था जिससे आदमी मूर्छित अवस्था में चले जाता था। तो दोस्तों उसके पश्चात मालू ने सन्यासी रूप धारण कर दिया, मालू के कान छेद दिए गए और सिर मुड़वाकर गुरु ने कहा, जा मालू, तू पहले अपनी माँ से भिक्षा मांगकर और महल में खाना खाकर आए, क्योंकि ऐसा माना जाता है कि अगर कोई बालक भिक्षु रूप धारण करता है या सन्यासी का रूप धारण करता है तो वह सबसे पहले अपनी माँ से शिक्षा लेगा। तो इसी उपलक्ष्य में मालू जब महल पहुंचा तो उसने भिक्षा एवं खाना मांगा। तो रानी ने उसे देखकर, यानी कि उनकी माता ने उन्हें देखकर कहा कि तू तो मेरे मालू जैसा दिखता है। तो मालू ने उत्तर दिया, नहीं मैं तेरा मालू नहीं हूं, मैं एक सन्यासी हूं, मुझे खाना दो। तो जब रानी ने उन्हें खाना दिया तो दोस्तों उन्होंने पंचग्रास बनाए और पंचग्रास बनाने से रानी समझ गई कि यह उनका पुत्र मालूशाही ही है। और जो पंचग्रास बनाते थे दोस्तों, ऐसा माना जाता है प्राचीन समय में कि जो भी राजा लोग थे, पंडित लोग थे, वह पहले पंचग्रास बनाकर खाना खाते थे। आज भी जब हमारा बनेव जनेऊ या व्रतपन होता है तो वहां पर हम पंचग्रास बनाते हैं। इसमें पहला ग्रास हमारा गाय को दिया जाता है, दूसरा बिल्ली के लिए, तीसरा अग्नि के लिए, चौथा कुत्ते को और पांचवा ग्रास खुद गाया खाया जाता है। तो रानी धर्मा समझ गई कि यह मेरा पुत्र मालू ही है, क्योंकि वह मतलब पंचग्रासी था। तो दोस्तों रानी ने मालू से कहा, बेटा तू क्यों जोगी बन गया, इतना राजवंश है तेरा, तू इसे छोड़कर जोगी बन गया, वो भी एक लड़की के लिए। तो उसने माँ को उत्तर दिया कि माँ तू दुखी मत हो, मैं जल्दी Rajula को लेकर वापस आऊंगा और मुझे सकों के देश जाना है, अपनी Rajula को लाने जाना है। तो उनकी माँ ने उन्हें समझाने का बहुत प्रयास किया, लेकिन वह नहीं माने। फिर भी वह सौक्यान देश के लिए चल पड़े, यानी कि आगे की ओर बढ़ गए। और वह वहां से जाने से पहले काफी पीपल के पेड़, काफी पेड़, केले के पेड़ और पपीता के पेड़ लगा के गए थे। तो उनकी माँ ने कहा कि माँ जिस उनके तो मालूशाही ने अपनी माँ से कहा था कि माँ जिस दिन ये पेड़ सूख जाएंगे आप समझना कि आपका पुत्र मर गया है। तो उसी उपलक्ष्य में दोस्तों माँ ने उनके साथ कुछ सैनिक भेज दिए जो कि आगे की ओर बढ़ गए। धीरे धीरे दोस्तों मालू अपना सन्यासी रूप या जोगी रूप धारण करके सौक्यान क्षेत्र की ओर, यानी कि सकपति या होण क्षेत्र, भोट क्षेत्र की ओर, नेपाल की ओर बढ़ चला। अब दोस्तों आगे बढ़ते बढ़ते हमारे मालूशाही भोट क्षेत्र की ओर, यानी कि नेपाल की ओर या सौक्यान क्षेत्र की ओर बढ़ चले। तो दोस्तों रास्ते में वो पहुंचे हुमधुरा के डाना। आपने सुना होगा हुमधुरा डाना पड़ता है एक, हुमधुरा डाना यानी कि पहाड़ी पड़ती है। तो वहां पर काफी बर्फ पड़ती है। तो दोस्तों उन्हें काफी समस्याओं का सामना करना पड़ा रास्ते में। जब वो हुमधुरा पहुंचे तब उन्होंने वहां उनको वहां का ह्यू यानी कि जो होती है बर्फ पड़ी हुई थी वहां पे, उनको वो सारी बर्फ साधनी पड़ी। और वहां पर काफी दोस्तों विष फैल जाता है, जो कि मीठू नाम का एक फल होता है जिसे सूंघने से विष फैल जाता है। तो उसके अकॉर्डिंग वहां उनके शरीर में विष भी फैल गया था। तो वह काफी बार बेहोश हो गए थे और उन्होंने मतलब अपनी जो भी उनके गोरखनाथ गुरु ने उन्हें शिक्षा दी थी उससे उन्होंने विष भी साधा और उसके बाद उन्होंने वहां यूं भी साधा, यानी कि जो बर्फी थी उसको भी साइड किया। तो दोस्तों मालू अब जोगी के रूप में घूमते घूमते सौक्यान देश पहुंच गए हैं। तो सौक्यान देश पहुंचने के बाद, यानी कि सकपति के वहां पहुंचने के बाद, या जो उस क्षेत्र में होण क्षेत्र या भोट क्षेत्र में पहुंचने के बाद वह वहां घर घर जाकर भिक्षा मांगने लगे। तो दोस्तों एक दिन भिक्षा मांगते मांगते वह Rajula के घर भी चले गए, यानी कि जो व्यापारी थे सकपति शौक के वहां पर पहुंच गए और वहां पे अलख निरंजन करने लगे, यानी कि भिक्षा मांगने लगे। तो दोस्तों उस टाइम हमारी जो रानी थी, मतलब जो हमारी Rajula थी, वह अपने एक भवन में खड़ी थी। तो उन्होंने भिक्षा को, भिक्षुक को भिक्षा मांगते हुए देखा। तो Rajula इठलाती हुई और गहनों से लदी हुई सोने के थाल से भिक्षा लेकर आई और बोली, ले जोगी भिक्षा। पर दोस्तों जोगी यानी कि मालूशाही उसे देखता ही रह गया, क्योंकि उसने अपने सपने में आई Rajula को साक्षात देखा तो सुध बुध ही भूल गया था, यानी कि वह इतनी सुंदर एवं आकर्षण थी कि वह अपनी सुध बुध ही भूल गया था। तो जोगी ने कहा, अरे रानी तू तो बड़ी भाग्यवती है, कहाँ से आई है, क्या नाम है तेरा? तो Rajula ने कहा कि जोगी मैं बहुत परेशान हूं, मेरी हाथ की रेखाएं क्या कहती हैं मुझे बता। तो दोस्तों जोगी ने उसका हाथ अपने हाथ में प्यार से रखा और कहा कि हे कन्या या हे चेली, तेरी हाथ की रेखाएं तो काफी कटी कुटी हैं, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है, तू ये बता तेरा नाम क्या है और तू कहाँ रहती है और किसकी लड़की है। अर्थात उन्होंने कहा कि मुझे अपने ग्राम का नाम बताओ और अपना नाम बताओ, मैं उसके दे, देखे बिना तुम्हें कुछ नहीं बता सकता। तो दोस्तों तब Rajula ने कहा कि मैं सुनपति सौका की लड़की Rajula हूं, अब बता मेरे भाग में क्या होगा। तो जोगी ने बड़े प्यार से Rajula का हाथ अपने हाथ में लेकर कहा, चेली तेरा भाग कैसा फूटा है, तू तो काफी परेशान है, तेरे विवाह संबंधित काफी समस्याएं आने वाली हैं, तेरे भाग में तो रंगीली बैराट का मालूशाही लिखा हुआ था। तो Rajula ने रोते हुए कहा कि मैं भी मालूशाही से बहुत प्रेम करती हूँ, लेकिन मेरे माँ बाप गोट की बकरी की तरह भिक्षीपाल से मेरा विवाह करना चाह रहे हैं और मैंने काफी मना भी किया। मतलब यहाँ तक है कि दोस्तों Rajula ने अपने पिताजी और माताजी को अपनी जान देने की भी धमकी दी थी कि वो हूण क्षेत्र से विवाह नहीं करेंगी, लेकिन उनके पिताजी मानने को तैयार नहीं थे। तो उसी उपलक्ष्य में हमारी Rajula कहती हैं कि मुझे मेरे माँ पिताजी हूण देश भेज रहे हैं। तो मालूशाही ने उसी टाइम दोस्तों अपना जोगी रूप उतारा और कहा कि Rajula तुम रो मत, मैंने तुम्हारे लिए ही जोगी वेश लिया है और मैं तुम्हें यहाँ से छुड़ाकर ले जाऊंगा। तो ये जो प्रसंग था काफी अविश्वसनीय था दोस्तों, क्योंकि Rajula ने मालूशाही को अपने सामने देखकर जैसे ही उसने अपना साधु वेश उतारा तो दोनों काफी खुश थे, दोनों एक दूसरे से काफी प्रेम करने लगे थे। तो इसी उपलक्ष्य में दोस्तों दोनों एक दूसरे से काफी मिलने लगे थे। जो भी हमारे Rajula भिक्षु के रूप में मिलते थे, सॉरी जो मालूशाही थे वो भिक्षु के रूप में या सन्यासी के रूप में थे, और वैसे ही हमारी Rajula एक कन्या के रूप में उनसे आमतौर पर मिलती थी। तो दोस्तों धीरे धीरे उनके मिलन की खबर जो हमारा सौक्याण क्षेत्र के राजा लोग थे, यानी कि जो Rajula के पिताजी थे सुनपत सौका को पता चल गई। तो उन्हें पता चल गया कि ये बैराट क्षेत्र के राजा मालूशाही यहाँ पर आए हुए हैं Rajula को अपने साथ ले जाने। तो दोस्तों उन्होंने एक साजिश रची। उन्होंने एक दिन सन्यासी को, यानी कि जो भी बाबा जोगी थे, यानी कि जो हमारे राजा मालूशाही को भोजन पर अपने घर आमंत्रित किया और उन्हें खीर खाने को कहा। तो दोस्तों उन्होंने साजिश ये रची थी कि उन्होंने खीर में विष मिलाया था। तो जैसे ही सन्यासी ने खीर खाई तो उनके पूरे शरीर में विष फैल गया और वह मूर्छित हो गए, यानी कि मरण अवस्था में चले गए। तो दोस्तों जैसे ही मालूशाही की मृत्यु हुई तो उसी रात उनकी मां को सपना हुआ, जिसमें उन्होंने देखा कि मालू की सौक्याण देश में या शक देश में जहर खाने से मृत्यु हो गई है तथा जो भी वो पेड़ लगा के गए थे वो सारे पेड़ सूख गए हैं। तो जिससे रानी काफी प्रभावित हुई और रानी ने अपनी उस टाइम पे दोस्तों ऐसा माना जाता है कि कत्यूरी सेना का प्रभुत्व इतना था कि 9 लाख कत्यूरी सेना थी। तो रानी ने पूरी की 9 लाख कत्यूरी सेना को बुलाया और उनको आदेश दिया कि वह उनके पुत्र मालूशाही को घर लेकर आए या ढूंढ कर लाए। तो दोस्तों उसी उपलक्ष्य में हमारी कत्यूरियों की सेना या मालूशाही की जो सेना थी वह मालूशाही को ढूंढने निकल पड़ी। तो उनकी मां ने दोस्तों मालूशाही को बुलवाने के लिए मालूशाही के मामा यानी कि मृत्यु सिंह जो कि गढ़वाल के राजा थे और हमारे दो भाई रमोला जिनका नाम था सिधुआ विधुआ जो कि विष को हटाते थे और उनके गुरु गोरखनाथ के साथ हूण देश भेजा यानी कि सौक्याण देश भेजा कि वह अपने पुत्र को वहां से छुड़ा के लेके आए या बचा कर लेके आए हैं क्योंकि वो विष के प्रभाव में है। तो ऐसा माना गया कि दोस्तों सौक्याण क्षेत्र के लोगों ने सोचा कि मालूशाही की मृत्यु हो चुकी है क्योंकि उन्हें जहर खिला दिया गया था तथा उन्हें काली गंगा घाटी के किनारे किसी पर्वत पर छोड़ दिया गया। और दोस्तों वहीं दूसरी ओर Rajula का विवाह जबरदस्ती उनकी मर्जी के बिना ही बिक्खी लाल के साथ कर दिया गया, यानी कि जो हूण क्षेत्र का राजा था उसके साथ उनका विवाह कर दिया गया। तो दोस्तों जैसे ही उनका विवाह हुआ तो वह <clears throat> जो हमारी राजुला थी वह भोट क्षेत्र के लिए यानी कि जो भी हूण क्षेत्र था भिक्खीपाल के साथ विवाह जबरदस्ती उनका विवाह कर दिया गया था, तो वह हूण क्षेत्र के लिए निकल पड़ी तथा वह रास्ते में दोस्तों अपने निशान छोड़ते हुए जा रही थी ताकि कभी भी अगर उन्हें मालूशाही ढूंढने आए तो वह आसानी से उस क्षेत्र तक पहुंच जाएं, यानी कि हूण क्षेत्र तक आसानी से पहुंच जाएं। और दोस्तों जब भिक्खीलाल की बारात यानी कि भिक्खीपाल की जो बारात थी जो कि हूण देश का राजा था, हूण देश में पहुंची तो वहां पर हमारी राजुला जो भी भिक्खीलाल जो राजा थे हूण क्षेत्र के उनके पांव पड़ गई या जिनके साथ उनकी शादी हुई थी उनके पांव पड़ गई और दोस्तों उनसे विनम्र निवेदन किया कि वह उनके साथ शादी के जोड़े में बंध के नहीं रह सकती हैं। और उन्हें उनके पांव पड़कर उन्होंने उनसे कहा कि 12 साल तक आप ये समझिए कि मैं आपकी बीबी नहीं, मैं आपकी पुत्री हूं और हमारा रिश्ता माँ बे मतलब बाप बेटी जैसा होना चाहिए। तो इसे देखकर दोस्तों जो हमारे हूण देश के राजा थे भिक्खीपाल वह काफी काफी क्रुद्ध हो गए। तो उन्होंने कहा कि मैं तो तुम्हें विवाह करके लाया हूं राजुला से। तो राजुला ने कहा कि वह किसी और से प्रेम करती हैं, तो आप मुझे बारह साल तक, आप मेरे पिता समान है और मैं आपकी बेटी समान है, समान हूं, आप मुझे अपनी पत्नी की तरह नहीं बल्कि अपनी बेटी की तरह देख रखेंगे। तो दोस्तों इस सबसे हमारा हूण रेस का राजा काफी क्रोधित हो गया और उसने राजुला को मतलब एक महल के तिमंजिले में एक कमरे में बंद करा दिया दोस्तों उसके क्रोध से, क्योंकि वह चाहता था कि चलो आज नहीं तो बारह साल के बाद तो वह उसे अपनी पत्नी रूप में स्वीकारेगा। उसके बाद <clears throat> जो हमारी राजुला थी, राजुला को बंदी बना दिया गया, यानी कि एक बंद कमरे में बंद कर दिया गया। वहीं दूसरी ओर दोस्तों कत्यूरियों की सेना मालूशाही को ढूंढने के लिए निकल पड़ी थी तथा जैसे ही वो काली घाटी में पहुंची तो उन्होंने वहां आसपास कौवे उड़ते हुए देखे। तो उसके अकॉर्डिंग उन्होंने अनुमान लगाया कि जो भी हमारे मालूशाही हैं वह यहीं कहीं आसपास हैं। तो ढूंढते ढूंढते अंत का उन्होंने मालूशाही को खोज निकाला। वह एक वृक्ष वृक्षित अवस्था में पड़े हुए थे काली गंगा घाटी के किनारे। तो दोस्तों वहीं द्वि भाई रमोलू ने उनका विष झाड़ा और उन्हें अमृत पिलाया, उनका इलाज करा और उन्हें मूर्छित अवस्था से बाहर निकाला, यानी कि उन्हें पुनः जीवित किया। बोक्सानी विद्या कहा जाता है दोस्तों इसे। इसी कारण आपने सुना होगा बोक्सा भोटी जातियों में काला जादू आज भी विद्यमान है। ये काला जादू नहीं, एक हिसाब से ये एक ये एक अच्छी पावर होती है जो एक व्यक्ति के पास होती है, लेकिन कभी-कभी जो भी उसका निगेटिव यूज करता है तो उसमें वो काला जादू कहा जाता है। तो इसी के साथ दोस्तों बोक्सानी विद्या के प्रयोग से उन्हें जीवित कर दिया गया दोस्तों मालूशाही को। और और उन सभी ने यह षड्यंत्र रचा कि मतलब यह एक योजना बनाई कि अगर मालूशाही पैदल जाते हैं, अगर वह राजा के वेश में या साधु के वेश में जाएंगे तो आगे जाके वह फिर से जो भी हूण क्षेत्र का विष था उससे ग्रसित हो सकते हैं या उनकी मृत्यु हो सकती है। तो उन्होंने अपनी अपनी तंत्र विद्या से या बोक्सानी विद्या से दोस्तों एक लाल रंग के धागे में मंत्र पड़ा और उसे मालूशाही के गले में बांध दिया। और मालूशाही के गले में बांधते ही दोस्तों मालूशाही जो कि हमारा व्यक्ति रूप होता था उससे बदलकर सुआ रूप में, सुआ रूप बोले तो यानी कि पक्षी रूप में परिवर्तित हो गए। तो पक्षी रूप में परिवर्तित होने के बाद दोस्तों वो वहां से उड़ते उड़ते हूण क्षेत्र पहुंचे, यानी कि उन रास्ते में काफी कठिनाइयों का सामना करते हुए। और उन्होंने दोस्तों यह भी कहा था कि जैसे ही इनके गले से, यानी कि जो भी पक्षी है इसके गले से लाल धागा खोला जाएगा तो वह स्वयं से अपने अपने वर्तमान मतलब जो उनका पुराना रूप था व्यक्ति का रूप उसमें वापस आ जाएंगे। तो दोस्तों वहीं से काली कुमाई की काली जो क्षेत्र था उधर से डांडे का जो क्षेत्र था काली के किनारे वाला, वहां से वह पक्षी रूप में उड़ते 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 दोस्तों सौकाण क्षेत्र से हूण क्षेत्र की ओर पहुंच गए। पंचाचूली भी आए दोस्तों वो, फिर पंचाचूली से एट लास्ट वन वो हूण क्षेत्र में पहुंचे। तो हूण क्षेत्र में वह काफी भ्रमित हुए, वह काफी लोगों से पूछते रहे कि कहाँ है राजुला, कहाँ है। अंत में दोस्तों उन्हें राजुला मिली महल के तीसरी मंजिले में। तो दोस्तों तीसरे मंजिले में एक खिड़की थी जिसमें राजुला ने दो माल्टा के दाने छिपाए हुए थे, मतलब लटकाए हुए थे, ताकि अगर कभी मालूशाही उन्हें देखने यहाँ आते हैं तो इससे वह समझ जाएं। तो दोस्तों जैसे ही वह पक्षी उस खिड़की से अंदर घुसा तो राजुला ने उसे देखा, यानी कि सुआ को देखा, तो उसने कहा इतना मनमोहक पक्षी आज यहाँ कैसे पहुंच गया। तो उन्होंने उसके गले में बांधा हुआ वो लाल रंग का तागा खोला। तो जैसे ही वो तागा खोला उन्होंने दोस्त, दोस्तों तो हमारी जो भी मालूशाही थे वो अपने व्यक्तिगत रूप में उनके सामने हाजिर हो गए, जिसके जिसे देखते ही राजुला काफी खुश हुई और प्रेम पूर्वक उनके गले लिपट गई। और दोस्तों इन सब की जानकारी हूण क्षेत्र के राजाओं को पता लग गई थी कि उनकी रानी यानी कि राजुला के साथ कोई व्यक्ति उनके कक्ष में उपस्थित है। तो उसके पश्चात दोस्तों उन्होंने उस काले उस लाल रंग का जो हमारा धागा था उसे आधा आधा कर कर दोनों ने एक दूसरे के गले में बांधकर वहां से उड़ गए दोनों दोस्तों पक्षी बनकर, और कत्यूरी सेना के पास गए। और कत्यूरी सेना के बाद दोस्तों हूणों की सेना ने भी उनके ऊपर हमला कर दिया, जिसके पश्चात बहुत खतरनाक युद्ध हुआ, कत्यूरियों का और हूणों का युद्ध हुआ दोस्तों, उसमें कई लाख सैनिक मारे गए। एट लास्ट वन उस युद्ध में मालूशाही जीत गए, यानी कि मालूशाही विजयी हो गए और और जो हूण क्षेत्र का पूरा साम्राज्य था मालूशाही ने जीत लिया, यानी कि वो बैराट क्षेत्र में शामिल हो गया, कत्यूर क्षेत्र में आ गया। और जो बैराट के राज वो जो भी राजा थे हूण क्षेत्र के बिक्खीपाल, उनकी भी मृत्यु कर दी गई। तो दोस्तों इस सब के उपलक्ष्य में राज राजुला और मालूशाही का मिलन हो गया और दोनों एक दूसरे के साथ प्रेम पूर्वक घर की ओर वापसी आने लगे। तो दोस्तों कहानी यहाँ पर खत्म नहीं हुई है। उसके पश्चात जैसे ही राजुला ने मालूशाही को विजित किया तो उन दोनों ने एक योजना बनाई कि राजुला अपने क्षेत्र यानी कि सौक्याण क्षेत्र जाएंगी, यानी कि भोट क्षेत्र जो भी उनके घर थे वहां जाएंगी, सुनपत सौका के घर, और जो भी हमारे राजा थे मालूशाही वह अपने क्षेत्र यानी कि बैराट क्षेत्र जाएंगे। और दोनों ने यह फैसला किया कि आने वाली जो भी हमारी उत्तरायणी कौतिक होगा उसमें हम बागनाथ भगवान के दर्शन करेंगे। तो दोनों ऐसा कहते हुए दोस्तों राजुला चले गई अपने क्षेत्र सौक्याण क्षेत्र और हमारे मालूशाही आ गए बैराट क्षेत्र यानी कि वर्तमान का चौखुटिया क्षेत्र। उसी पश्चात दोस्तों जब भी उत्तरायणी कौतिक आने वाला था तो जो हमारी राजुला थी वह अपने क्षेत्र से यानी कि सौक्याण क्षेत्र से अपनी माता का आशीर्वाद लेकर बकरी लेकर दोस्तों बागेश्वर बागनाथ क्षेत्र की ओर को आने लगी। तो जैसे ही दोस्तों वह मुंशियारी पहुंची थी, राजुला मुंशियारी पहुंची, तो बागनाथ भगवान अंतर्ध्यान हो गए, यानी कि बागनाथ भगवान उनसे नाराज हो गए, क्योंकि आप सभी लोगों को पता होगा कि बागेश्वर बैगनाथ बा, बागनाथ मंदिर में कभी भी बकरी की बलि नहीं चढ़ाई जाती है या कोई भी बलि नहीं चढ़ाई जाती है। तो बागनाथ भगवान इससे नाराज हो गए थे और उन्होंने राजुला को रास्ता भटका दिया।
और राजुला दोस्तों रास्ता भटकते भटकते थल केदार पहुंच गई। थल केदार में पहुंचने के बाद दोस्तों वह काफी विलखने लगी, रोने लगी और उन्होंने वहां पर बकरी छोड़ दी। तो दोस्तों थल केदार से वह रामगंगा घाटी होते हुए एक स्थान पे पहुंची, तो वहां वह काफी रो रही थी, रात का टाइम था। और दोस्तों वहीं बागनाथ भगवान इतने नाराज हो गए थे कि उन्होंने बैराट क्षेत्र में मालूशाही के पेट में दर्द करवा दिया था, यानी कि वह चलने लायक हालत में नहीं था। तो दोनों का दोस्तों बागेश्वर उत्तरायणी कौतिक मेले में पहुंचना काफी मुश्किल हो गया। और राजुला को यूं बिलखते रोते हुए देख दोस्तों जो हमारी हाट कालिका माता गंगोली हाट में जो मंदिर है, उन्होंने अपने आण बाण भेजकर राजुला को कालिका मंदिर में बुलवाया। और दोस्तों कालिका मंदिर में राजुला आई और वहां सुबह पूजा पाठ कर कर स्नान ध्यान कर कर हाट की बाजार की ओर को चल पड़ी। तो दोस्तों इसमें भी एक काफी फेमस मंदिर आ गया हाट कालिका मंदिर, जो कि गंगोली हाट में है। तो दोस्तों वहां सर वो वहां से वो गंगोली हाट मंदिर से वो हाट बाजार में आई, यानी कि वर्तमान का गंगोली हाट हम जिसे कहते हैं। और दोस्तों हाट बाजार से वो आई दसाई थल, और दसाई थल से वो आई जाड़ा पानी। तो दोस्तों जाड़ा पानी जो क्षेत्र है, अगर आप इस क्षेत्र से संबंधित हैं तो पहले क्षेत्र में ऐसा माना जाता है कि ये काफी गहना काफी घना एक जंगल हुआ करता था। तो यहाँ पर ऐसा माना जाता है कि राजुला को पानी की प्यास लग गई थी और यहाँ आसपास पानी ही उपस्थित नहीं था। तो हाट कालिका माता की ऐसी कृपा थी कि वहां जगह जगह पर दोस्तों पानी के स्रोत खुल गए और वहीं राजुला ने अपने हाथ मुंह धोकर पानी पिया और अपनी प्यास बुझाई। उसी उसी कंडीशन में आज भी जाड़ा पानी में कहीं पानी के स्रोत पाए जाते हैं। तो दोस्तों हाट कालिका के आशीर्वाद से कहीं धारा खुल गई और वो पानी पीने लगी, ठीक है। उसके बाद वो वहां से दोस्तों सच सात सिलिंग पहुंची, सात सिलिंग भी यहीं का एक क्षेत्र है। उसके बाद वो वहां से आई बेरीनाग, और बेरीनाग से वो पहुंची कान कमस्यार, कान कमस्यार यानी कि कांडा और बागेश्वर के बीच का क्षेत्र। और उसके बाद वो पहुंच गई बागेश्वर। और जैसे ही वो बागेश्वर उत्तरायणी कौतिक मेले में पहुंची तो दोस्तों मालू को ढूंढने लगी, अर्थात मालूशाही को ढूंढा तो मालूशाही उन्हें पूरे बाग मतलब जो भी उत्तरायणी कौतिक मेले में उन्हें कहीं भी नहीं दिखे। तो वह इससे परेशान होकर बागनाथ भगवान के दरबार में गई। तो दोस्तों बागनाथ भगवान ने उन्हें साक्षात प्रकट होकर बताया कि मेरे मंदिर में बकरी नहीं चढ़ती है, इसी कारण मैं तुमसे नाराज हो गया था और मैंने वहां <clears throat> मालूशाही के पेट में दर्द करा दिया है। तुम यहां से जाओ, तुम सीधे बैराट क्षेत्र जाओ, वहां तुम्हें मालूशाही बिल्कुल सही सलामत सुखी मिलेंगे। तो दोस्तों राजुला वहीं बागनाथ मंदिर में फिर से पूजा पाठ कर कर बैराट क्षेत्र की ओर चल पड़ी। तो दोस्तों राजुला बैराट क्षेत्र में पहुंचकर फिर मालूशाही से मिली, दोनों एक साथ रहने लगे, यानी कि एक साथ संबंध में रहने लगे राजा रानाओं की राज रानियों की तरह। लेकिन दुर्भाग्यवश दोस्तों जो भी हमारा सौका क्षेत्र का, सौक्याण क्षेत्र का जो राजा था, जो भी राजा कह रहा हूं या जो उनके पिताजी थे, राजुला के पिताजी सुनपत सौका ने अपना एक दूत भेजा और उन्होंने मालूशाही से यह विनम्र निवेदन किया कि अगर आप ऐसे एक दूसरे के साथ रहेंगे तो आने वाला भविष्य आप लोगों को कभी भी नहीं स्वीकारेगा।
और आप लोगों की छवि खराब होगी, इसी कारण आप मेरी पुत्री को यानी कि Rajula को मेरे दूत के साथ वापस सौक्याण क्षेत्र में भेज दीजिए और अपनी विवाह या अपनी बारात लाकर सौक Rajula को ब्याह कर ले जाइए। तो यह सुनकर दोस्तों हमारे Rajula मालूस मतलब मालूशाही तैयार हो गए और उन्होंने Rajula को दोबारा से सौक्याण क्षेत्र भेज दिया। तो इसी उपलक्ष्य में दोस्तों आगे मालूशाही सौक्याण क्षेत्र में बारात लेकर गए और वहां उनकी शादी कर दी गई। जैसे ही दोस्तों शादी के बाद भोजन का टाइम आया तो वहां पे सप्तरंगी भोजन बने थे। तो उतना सारा भोजन भोजन जो भी था हमारा, जो कत्यूरी राजाओं के लिए भोजन परोसा गया, मालूशाही के लिए परोसा गया और सभी राजाओं के लिए परोसा गया। लेकिन दोस्तों इसमें भी हमारे व्यापारी जो हमारा सुनपत सौका था या सौक्याण क्षेत्र के लोगों ने एक चाल चली थी, यानी कि उन्होंने सभी खाने में जहर मिलाया था और उन्होंने कत्यूरी सेना को वह जहर खिला दिया, यानी कि जो भी हमारी बारात आई थी उसको जहर खिला दिया। लेकिन दोस्तों जैसा कि हमें पहले ही पता था कि मालूशाही क्या थे, एक पंचग्रासी व्यक्ति थे, तो उन्होंने पहले पांच ग्रास मिलाकर जैसे ही एक ग्रास कुत्ते को दिया तो दोस्तों कुत्ता वहां जो भी व्यापारी थे उनके बारे में पता चल गया कि वह उनके साथ छल कपट कर रहे हैं।
भूत होकर मूर्छित हो गया। तो दोस्तों मालूशाही को अंत में सौक्याण क्षेत्र के राजा यानी कि जो सुनपत सौका थे,
तो वह वहां से उन्होंने Rajula का हाथ पकड़ा और दोनों वहां से भागने लगे। तो दोस्तों राजुला मालूशाही जब वहां से बचकर बैराट क्षेत्र की ओर भाग रहे थे तो रास्ते में ही दोस्तों जो कि हमारे जो भी हमारे सौक्याण क्षेत्र के लोग थे या जो भी वहां के व्यक्ति थे उन्होंने दोनों की हत्या कर दी, यानी कि राजुला मालूशाही की हत्या कर दी गई। तो दोस्तों इसी उपलक्ष्य में यह एक प्रेम कहानी है कि एट लास्ट वन इतनी सारी कठिनाइयों के बाद भी दोनों प्रेम प्रेमी एक दूसरे से नहीं मिल पाए, क्योंकि जो भी हमारे क्षेत्र में जातियां हैं या जो दो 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 देश हैं, दो धर्म हैं, वह अलग अलग हैं, तो दोनों एक दूसरे को एक के साथ मिलने की राजी नहीं होते हैं। तो दोस्तों यह थी हमारी कहानी।